इन्फिनिक्स के जीटी सीरीज़ के स्मार्टफोन्स गेमिंग स्मार्टफोन होते हैं, लेकिन इस बार इन्फिनिक्स ने कैमराज और सॉफ्टवेयर पे भी काफ़ी फोकस किया है। Infinix GT 20 Pro Infinix GT 10 Pro के ऊपर चार अपग्रेड्स प्रोवाइड करता है, जिनकी इस वीडियो में बात करेंगे। अब पहली upgrade Infinix GT 20 Pro में डिस्प्ले के डिपार्टमेंट में है। इस स्मार्टफोन में 6.78 इंचेस का 144 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ FHD display Infinix ने प्रोवाइड किया है। AMOLED display है और 91% स्क्रीन टू बॉडी रेशियो ये वाला स्मार्टफोन प्रोवाइड करता है। यानी कि एक तो डिस्प्ले की जो बेजल्स हैं उनको कम किया गया है, दूसरा पिछली बार 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट था, इस बार 144 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट है और ब्राइटनेस को भी इंक्रीज किया गया है। 1300 निट्स की पीक ब्राइटनेस ये वाला स्मार्टफोन अब सपोर्ट करता है, तो धूप वगैरह में भी यूज करने में इस स्मार्टफोन को आपको कोई मसला नहीं आएगा। इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर है, तो डिस्प्ले इस स्मार्टफोन का टॉप नॉच है, वन बिलियन कलर्स के साथ आता है। डिस्प्ले पे आप जितनी भी फीचर्स एक्सपेक्ट करते हैं इन्फिनिक्स ने GT 20 Pro में प्रोवाइड की हैं। दूसरी अपग्रेड इस स्मार्टफोन के डिजाइन के डिपार्टमेंट में है। इस स्मार्टफोन में डुअल स्टीरियो स्पीकर्स का सेटअप प्रोवाइड किया गया है, उसके साथ इन्फिनिक्स ने आईआर ब्लास्टर भी प्रोवाइड किया है। सेकेंडरी नॉइज कैंसलेशन माइक ऊपर की साइड पे देखने को मिल जाता है और बैक साइड पे क्योंकि Infinix GT 10 Pro basically जो बैक साइड पे एलईडीज आती हैं स्ट्राइप, उसकी वजह से फेमस हुआ था, तो इस बार उस डिजाइन को भी अपग्रेड किया गया है। एक तो आप जो एलईडीज हैं उनको कस्टमाइज कर सकते हैं अपने हिसाब से, थोड़ी सी फंक्शनैलिटी को भी इंक्रीज किया गया है। लाइट की जो स्ट्राइप है उसका एरिया भी पहले से बढ़ा दिया गया है। पिछली बार किसी किस्म की आईपी रेटिंग देखने को नहीं मिलती थी, इस बार IP54 की splash and dust resistance provide की गई है। तीन कलर्स में ये वाला स्मार्टफोन अवेलेबल है और सबसे जो खूबसूरत कलर है मुझे पसंद आया है वो सिल्वर कलर है। तो डिजाइन और डिस्प्ले के सेक्शन इस स्मार्टफोन का, इसके कंपटीशन में जितने स्मार्टफोन्स आते हैं उनको ये टक्कर देता है। डिजाइन हो सकता है कुछ लोगों को पसंद आए, कुछ लोगों को पसंद ना आए, लेकिन गेमिंग को टारगेट करता है तो गेमर्स को ये वाला स्मार्टफोन डिजाइन के हिसाब से काफी पसंद आएगा। तीसरे नंबर पे काफी प्रैक्टिकल अपग्रेड इन्फिनिक्स ने परफॉर्मेंस और सॉफ्टवेयर में की है। अब Infinix GT 20 Pro में Mediatek Dimensity 8200 Ultra का प्रोसेसर प्रोवाइड किया गया है, 4 nm पर बेस्ड है, पिछली बार 6 nm वाला प्रोवाइड किया गया था, तो परफॉर्मेंस में अपग्रेड है। आठ जी बी दो सौ छप्पन जी बी के साथ इस बार बारह जी बी दो सौ छप्पन जी बी वाला वेरिएंट भी इन्फिनिक्स ने लॉन्च किया है। U F S three point one की स्टोरेज है, L P D D R five X की रैम है, तो गेमिंग फोन से आप जितनी हाई स्पीड कम बजट पे एक्सपेक्ट करते हैं Infinix GT 20 Pro वो सारी स्पेसिफिकेशन प्रोवाइड करता है। लेकिन जैसे मैंने बताया कि अपग्रेड सॉफ्टवेयर के डिपार्टमेंट में है। ये वाला स्मार्टफोन एंड्रॉइड 14 के साथ XOS वर्जन 14 के साथ आता है। By the way XOS version 14 में इन्फिनिक्स ने पहले वाले सॉफ्टवेयर से काफ़ी चीज़ों को इंप्रूव कर दिया है, काफ़ी नई चीज़ें प्रोवाइड की गई हैं। लॉक स्क्रीन कस्टमाइजेशन, एड्स वगैरह को रिमूव कर दिया है, सेटिंग्स में बहुत सारे नए ऑप्शंस हैं। मैंने XOS वर्जन 14 पे जो Infinix Note 40 Pro की वीडियो थी उसके ऊपर डिटेल से बना रखी है। XOS 14 के बारे में डिटेल में जानना चाहते हैं तो यहाँ पे उस वीडियो का लिंक दे दूंगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में भी उस वीडियो का लिंक आपको देखने को मिल जाएगा। उसके साथ इस बार इन्फिनिक्स ने प्रॉमिस किया है, पहली बार Infinix Note 40 सीरीज में भी इन्फिनिक्स ने कहा है कि 2 साल के मेजर अपडेट्स और 3 साल के सिक्योरिटी अपडेट्स प्रोवाइड किए जाएंगे। Infinix GT 20 Pro में भी 2 साल के मेजर एंड्रॉइड अपडेट्स और 3 साल के सिक्योरिटी अपडेट्स इन्फिनिक्स ने प्रोवाइड करने हैं, जिसकी वजह से सॉफ्टवेयर के डिपार्टमेंट में इन्फिनिक्स सीरियस है और GT 20 Pro को सिर्फ गेमर हजरात नहीं बल्कि जो मैसेज होते हैं वो भी कंसिडर कर सकते हैं। स्पेशली जो अगली अपग्रेड है, चौथी अपग्रेड कैमरा की, पिछली बार जो Infinix GT 10 Pro का कैमरा था, मतलब गुजारे लायक ही था उस प्राइस में, और बहुत अच्छे स्मार्टफोन्स अच्छी स्पेसिफिकेशंस प्रोवाइड करते थे, कैमरा एक्सपीरियंस देते थे। इस बार GT 20 Pro में इन्फिनिक्स ने उस चीज़ को भी थोड़ा सा चेंज किया है। 108 मेगापिक्सल का बैक साइड पे main camera Samsung HM6 sensor f1.8 aperture के साथ जो देखने को मिलता है, उसमें ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन इन्फिनिक्स ने प्रोवाइड की है। बाकी दोनों कैमरास पिछली बार की तरह डेप्थ सेंसर और मैक्रो कैमराज हैं, अल्ट्रा वाइड लेंस प्रोवाइड नहीं किया गया। लेकिन जो मेन कैमरा है 108 मेगापिक्सल का, इसमें इन सेंसर कैमरा जूम की टेक्नोलॉजी प्रोवाइड की गई है, तो 3x पे फोटोज, पोर्ट्रेट और वीडियो वगैरह क्वालिटी ख़राब नहीं होगी, आप 3x पे भी फोटोज वीडियोस ले सकते हैं। फ्रंट पे 32 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा ऑटो फोकस के साथ देखने को मिल जाता है। बैक साइड पे मैक्सिमम 4K 30 FPS पे और फ्रंट साइड पे 2K 30 FPS पे video recording Infinix GT 20 Pro के कैमरा से आप कर पाएंगे। अब ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन जो प्रोवाइड की गई है उसका दो जगह पे फायदा है। एक तो नाइट टाइम की कैमरा परफॉर्मेंस इंप्रूव होगी क्योंकि लाइट ज़्यादा कैप्चर करेगा सेंसर। दूसरे नंबर पे वीडियोज जो स्टेबल आती हैं, 4K 30 FPS पे वीडियो रिकॉर्डिंग करेंगे तो OIS काम नहीं करेगा। OIS पे वीडियो लेनी है, स्टेबल वीडियो लेनी है तो 1080p 30 FPS पे OIS काम करती है। ये हमने रिसेंटली टेक्नो की Camon 30 series, Infinix Note 40 series में भी देखा है। By the way Tecno Camon 30 का अनबॉक्सिंग रिव्यू देखना चाहते हैं या Infinix Note 40 Pro का Long Term Review देखना चाहते हैं, यहीं पे वीडियोस का लिंक दे दूंगा, डिस्क्रिप्शन में उन वीडियोस का लिंक आपको देखने को मिल जाएंगे। बैटरी और चार्जिंग स्पीड का सेक्शन पिछली बार की तरह सेम है। 5000 mAh की बैटरी है, 45 वाट की मैक्सिमम फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है, NFC की सपोर्ट देखने को मिल जाती है। इन्फिनिक्स ने हैप्टिक मोटर को अपग्रेड किया है, X axis linear motor provide की गई है और लास्ट पे गेमिंग के लिए MEMC technology Infinix ने प्रोवाइड की है, जिसकी वजह से ये फ्रेम को बूस्ट कर देता है। स्पेशली इन्फिनिक्स का क्लेम है कि कॉल ऑफ ड्यूटी वगैरह जैसी गेम्स आप 90 FPS पे इजीली प्ले कर पाएंगे। तो ये वाले फर्स्ट लुक और स्पेसिफिकेशंस की स्टोरी थी Infinix GT 20 Pro की। आपको ये वाला स्मार्टफोन कैसा लगा है अपग्रेड्स के हिसाब से, स्पेशली जैसे मैंने बताया कि सॉफ्टवेयर के बारे में इन्फिनिक्स सीरियस है, कैमरा में इंप्रूवमेंट जो दी है, इसकी वजह से सिर्फ गेमर्स ही नहीं बल्कि दूसरे लोग भी स्मार्टफोन को कंसिडर कर सकते हैं। Thank you very much, goodbye.